ये नहीं ट्रिप हुआ क्योंकि ये ट्रिप नहीं हो सकता है। देखिए ये ट्रिप कर गया। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है electric work centre YouTube channel में। दोस्तों इस वीडियो में देखेंगे, जानेंगे MCB और ELCB, RCCB और RCBO में क्या अंतर होता है, क्या फ़र्क होता है, कैसे काम करता है या कैसे चेक करें कौन सा हमारा ख़राब है, सही है। अगर आप इन सबको जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को ए टू जेड कंप्लीट पूरा ध्यान से देखिए, सुनिए, समझिए। उसके बाद आपके मन में किसी भी तरह का डाउट, सवाल, सुझाव है तो नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। तो जैसे कि हमारे पास यहाँ पे एक MCB है, एक ELCB RCCB है, एक RCBO है। इस तीनों को यहाँ पे प्रैक्टिकल हम आपको टेस्ट करके दिखलाएंगे कैसे काम करता है, या आप चेक कर सकते हैं ये सही है या ख़राब है। यहाँ पे सबसे पहले हम बता दें तीनों क्या है। तीनों एक electric circuit breaker है जो इलेक्ट्रिकल सर्किट पे लगाए जाते हैं। ये हमारा MCB है जिसका full form miniature circuit breaker हुआ। ये हमारा ELCB RCCB है। अब बहुत से लोगों का क्वेश्चन होगा ELCB RCCB कैसे होता है। बहुत सी वीडियो में मैंने बताया है और दिखाया भी है कि ELCB RCCB अलग-अलग नाम है, लेकिन दोनों सेम डिवाइस एक जैसा ही काम करता है, यानी एक ही प्रोटेक्शन देता है लीकेज पे। जैसे ELCB की फुल फॉर्म की बात करें तो Electric लीकेज circuit breaker होता है, या उसे अर्थ लीकेज circuit breaker भी कहा जाता है। अगर बात करें RCCB की फुल फॉर्म की तो रेसिडुअल करंट circuit breaker होता है। अगर बात करें यहाँ पे RCBO की फुल फॉर्म की तो ये आपका residual current breaker with overload होता है। ये क्या-क्या काम करता है? ये तो आपका शॉर्ट सर्किट होता है उस समय ये प्रोटेक्शन देता है शॉर्ट सर्किट ओवरलोड पे। ये जो है आपका शॉर्ट सर्किट पे नहीं काम करता है, ये सिर्फ लीकेज पे काम करता है। हम आपको प्रैक्टिकल यहाँ पे लाइन देख करके टेस्ट करके भी दिखलाएंगे ये शॉर्ट सर्किट पे ट्रिप कर रहा है या नहीं। ये ध्यान रहे कि जो ELCB RCCB होता है वो सिर्फ लीकेज होने पे ही ट्रिप करता है, काम करता है, शॉर्ट सर्किट पे काम नहीं करता है। शॉर्ट सर्किट पे आपका MCB काम करता है। लेकिन जो RCBO होता है वो हमारा शॉर्ट सर्किट ओवरलोड और लीकेज पे भी काम करता है। यानी कहीं पे आपको शॉर्ट सर्किट और लीकेज दोनों तरह के प्रोटेक्शन चाहिए, ओवरलोड ये प्रोटेक्शन चाहिए तीनों, यानी एक शॉर्ट सर्किट हो गया, एक ओवरलोड हो गया, एक लीकेज हो गया, तो ये दो डिवाइस लगाना पड़ेगा, एक MCB, एक ELCB, RCCB। लेकिन अगर आप एक RCBO लगाते हैं कहीं पे भी तो ये आपका हर तरह का प्रोटेक्शन दे देगा, जैसे शॉर्ट सर्किट पे, ओवरलोड पे, लीकेज पे। चलिए हम आपको यहाँ पे प्रैक्टिकल टेस्ट करके दिखलाते हैं कि ये किस तरह से हमारा काम कर रहा है। यहाँ पे सबसे पहले हम कुछ वायर लेते हैं। जैसे हम कुछ वायर का यहाँ पे टुकड़ा लिए हैं, छोटा छोटा वायर का टुकड़ा है, इसके अंदर कनेक्शन करेंगे। ऊपर से इनपुट होगा, नीचे से आउटपुट होगा। यहाँ पे कनेक्शन डायग्राम अगर हम देखते हैं, जैसे यहाँ पे जो डायग्राम है, ऊपर वन नीचे टू, यानी वन का मतलब इनपुट और नीचे टू का मतलब आउटपुट हो जाता है। तो ऊपर से इनपुट नीचे से आउटपुट होगा। उसी तरह से इसके डायग्राम पे देख रहे हैं तो वही चीज है, ऊपर से इनपुट नीचे से आउटपुट, यानी वन और टू। तो वन इस साइड आपका दिखा रहा है और इस साइड टू, तो वन का इनपुट हो गया, टू का आउटपुट हो गया। उसी तरह से इस पे भी जो डायग्राम है, ऊपर वन नीचे टू, यानी ऊपर से इनपुट नीचे से आउटपुट कर देंगे और इसका टेस्टिंग करेंगे। और मैंने बहुत सारा टेस्टिंग भी किया हुआ है, नीचे से इनपुट ऊपर से आउटपुट करके, तो काम करता है, लेकिन मुझे वैसा नहीं करना है। जिस तरह से यहाँ पे इंटरेक्शन डायरेक्शन दिया गया है उसी तरह से हम यहाँ पे कनेक्शन करने वाले हैं। तो यहाँ पे एक चीज और देख लें, इसमें ये तो हमारा डीपीएमसीबी है, तो किसी भी साइड न्यूट्रल फेज का कनेक्शन कर सकते हैं। लेकिन ये जो हमारा है इसमें इस साइड एन यानी इस साइड न्यूट्रल का कनेक्शन होगा, तो इस साइड न्यूट्रल करेंगे, इस साइड फेज करेंगे। लेकिन यहीं पे इसके अंदर देखेंगे तो इस साइड फेज इस साइड न्यूट्रल करेंगे, क्लियर तरह से लिखा गया है। तो कभी भी न्यूट्रल फेज देख करके ही कनेक्शन प्रॉपर तरह से हमें करना है, जो डायरेक्शन है उसी हिसाब से हम यहाँ पे कनेक्शन करने वाले हैं।
तो यहाँ पे जो कनेक्शन हमें इनपुट आउटपुट करना था वो हमारा हो गया। यहाँ से न्यूट्रल भी लूपिंग हो गया सब में, फेज भी हो गया। अब यहाँ पे हम आपको टेस्ट करके दिखलाएंगे। टेस्ट करके दिखलाने के लिए सबसे पहले ये वायर अलग-अलग होना चाहिए, शॉर्ट नहीं होना चाहिए, यानी टच नहीं होना चाहिए, जिससे आपका जैसे इसके अंदर लाइन आएगा वैसे ये शॉर्ट नहीं लगे। ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पे हम इसके अंदर सबसे पहले लाइन देते हैं। अभी लाइन नहीं दिए हैं, इधर लाइन आ जाता है, उसके बाद हम आपको चेक करके दिखलाएंगे। सबसे पहले हम लाइन देते हैं। अब जैसे कि इसके अंदर हमारा लाइन आ गया है, अब यहाँ पे हम टेस्ट करके आपको दिखाएंगे। अब यहाँ पे हम आपको वार्निंग भी करते हैं, सावधान भी करते हैं, इस तरह की टेस्टिंग आप कभी भी कहीं पे भी नहीं करें अपने घर या कहीं भी, क्योंकि इसमें दुर्घटना भी हो सकती है। क्योंकि यहाँ पे अगर मैं कर रहा हूँ तो एक बंदे को देखने के लिए, सेफ्टी के लिए, प्रोटेक्शन के लिए रखा हूँ, क्योंकि सावधानी और सेफ्टी सबसे पहले ज़रूरी है। तो यहाँ पे इस तरह की टेस्टिंग आप कहीं पे भी नहीं करें। इलेक्ट्रिकल नॉलेज और सावधानी सेफ्टी की ज़रूरत बहुत है यहाँ पे। तो चलिए यहाँ पे टेस्टिंग करने के लिए सबसे पहले MCB को हम ऑन करते हैं और MCB को ऑन करने के बाद सबसे पहले इसी को शॉर्ट लगाएंगे और देखेंगे ये ट्रिप कर रहा है या नहीं। ठीक है, तो यहाँ पे चलिए देखिए ये ट्रिप कर गया। ठीक है, लेकिन यहीं पे अगर हम ELCB RCCB को शॉर्ट करेंगे तो ये नहीं ट्रिप करेगा। जैसे यहाँ पे ऑन कर दिए, हम एक ही बार करने वाले हैं यहाँ पे, और यहाँ पे जैसे कि देखिएगा, ठीक है, हम हटा देंगे जल्दी, ये, ये नहीं ट्रिप हुआ, क्योंकि ये ट्रिप नहीं हो सकता है। ये आपका MCB short circuit पे ट्रिप कर जाएगा, ओवरलोड पे ट्रिप कर जाएगा, लेकिन ये जो है आपका लीकेज पे ही ट्रिप करेगा। अब जैसे लीकेज पे चलिए हम आपको टेस्ट करके दिखला देते हैं। ये जो है ना आपका, यहाँ पे इसका फेज यहाँ ऊपर कर लेते हैं और एक बल्ब होल्डर लिए हैं, इस बल्ब में यहाँ पे फेज ले लिए और यहाँ से न्यूट्रल लेंगे तो ये ट्रिप कर जाएगा। ठीक है, लेकिन अगर यही इसको हम यहाँ ऊपर करके यहाँ से न्यूट्रल और यहाँ से फेज डालते हैं तो भी ये ट्रिप कर जाएगा। या हम यहाँ पे इस बल्ब का वायर को यहाँ पे लगा देते हैं फेज वाले इस वायर पे, और उसके बाद यहाँ पे इस वायर को यहाँ पे लाते हैं। ठीक है, उसके बाद ये ऑन करते हैं। ऑन करने के बाद हम यहाँ पे ये बड़ी अर्थ का वायर है इसे लेते हैं और इसमें टच करते हैं।
ये ट्रिप कर गया। अगर इसे हम हटा देते हैं और यहाँ पे इसे ऑन कर देते हैं और यहाँ पे टच करें तो भी ट्रिप कर जाएगा, लेकिन शॉर्ट सर्किट पे ये नहीं ट्रिप करता है। ये चीज होती है। ये तो कंफर्म आप हो गए कि MCB आपका शॉर्ट सर्किट पे ट्रिप करेगा और ये लीकेज पे ट्रिप करेगा, लेकिन MCB लीकेज पे नहीं ट्रिप करेगा। ये सिंपल सा है, हम आपको टेस्ट करके क्या दिखलाएं। अब यहाँ पे आते हैं, ये ये है हमारा RCBO। अब यहाँ पे इसे ऑन करते हैं। ऑन करने के बाद हम यहाँ पे शॉर्ट लगा के सबसे पहले चेक करके देखेंगे शॉर्ट सर्किट पे ट्रिप कर रहा है या नहीं। ट्रिप कर गया, ठीक है। अब यहाँ पे हम लीकेज पे ट्रिप करने वाले हैं कि लीकेज पे हमारा ट्रिप कर रहा है या नहीं, यानी टेस्ट करने वाले हैं। तो यहाँ पे बल्ब होल्डर का वायर ले लिए, यहाँ पे ऑन कर लिए। ऑन करने के बाद यहाँ आउटपुट में न्यूट्रल, इनपुट में फेज ले लिए, ट्रिप कर गया। इसके बाद फिर इसे ऑन करेंगे, ये देखिए इसे ऑन करेंगे ठीक से, ये नहीं ऑन हो रहा है, यानी प्रॉब्लम यहाँ पे एक ये इंडिकेटर है, ये आपका होना चाहिए सही। इसके हिसाब से अभी लीकेज है, ये थोड़ा देर तक नहीं करेगा क्योंकि लीकेज होने पे टाइमिंग लेता है। और यहाँ पे एक इंडिकेटर था, क्योंकि ये हर RCBO में इंडिकेटर नहीं रहता है। शॉर्ट सर्किट होने पे अलग कलर का जलेगा, लीकेज पे अलग कलर का जलेगा। तो ये चीज़ हर आपको RCBO में नहीं मिलेगा। एल एन टी का जो ये कंपनी है वही बनाती है। यहाँ पे इसे ऑन करते हैं, ऑन हो गया। अब इसके बाद हम न्यूट्रल को इधर करते हैं, फेज को ऊपर लाते हैं और फेज के आउटपुट और इनपुट जो है न्यूट्रल हम लेंगे। ये ट्रिप कर गया, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे इस वायर को इसके साथ जोड़ लेंगे, यानी किसी लोड के थ्रू अगर लीकेज होता है, ये देखिए ये जोड़ने का मतलब है किसी लोड के थ्रू लीकेज होगा तो क्या ये ट्रिप करेगा। ये लोड हो गया, जैसे यहाँ पे लोड हो गया, लोड के बाद यहाँ से लीकेज होएगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसे ऑन करते हैं और चेक करते हैं, ट्रिप कर गया। यानी यहाँ पे ये कंफर्म हो जाता है कि जो आपका RCBO है, इस तरह से आप टेस्ट कर सकते हैं सही है या खराब है। और ये शॉर्ट सर्किट, ओवरलोड और लीकेज पे काम करेगा। लेकिन जो ELCB है ये आपका सिर्फ लीकेज पे काम करेगा। MCB है वो आपका शॉर्ट सर्किट ओवरलोड पे काम करेगा। इसके अंदर एक चीज और, ये आप देख रहे हैं एक बटन है, ये आपका RCBO में और ELCB RCCB में बटन है। ये हर मंथ जरूरी होता है कि एक बार आप दबाएं। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ भी है टेस्ट मंथली, यानी महीने में एक बार आपको चेक करना ही है। जैसे हम इसे ऑन करते हैं, जब इसमें लाइन रहेगा और इसे दबाएंगे तो ये ट्रिप कर जाएगा। जैसे देखिए यहाँ पे ट्रिप कर गया। इसी तरह से इसे ऑन करते हैं और यहाँ पे दबाते हैं, ट्रिप कर गया। ये एक बटन है जो सबसे पहले फर्स्ट में इसी को चेक कर लिया जाता है कि हमारा ELCB RCCB खराब है या सही है। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हम इस बटन को दबाने के बाद ये ट्रिप कर रहा है पर ये प्रॉपर तरह से काम नहीं कर रहा है और तरह का प्रोटेक्शन नहीं दे रहा है। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा MCB में और ELCB RCCB में और RCBO में क्या फर्क होता है, क्या अंतर होता है, किस तरह से टेस्टिंग कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं सही है या खराब है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आपके मन में किसी भी तरह का डाउट है, सवाल है, सुझाव है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए।